देखो पिछला वीडियो में पहले पेपर TET दे CDP दे बनाया सी उसते basic consult clear करन दी कोशिश कीती सी उना question देना related कुछ thinking exercise जा testing exercise जेने जडे कुछ एक question वो इस वीडियो जपेश कर रहा हां वो question previous जडे तोडे paper हां उना विच्चो नहीं हां वो question new type दे question हां उदे विच्च true, false जहां correct, incorrect, incorrect भी होंगे और MCQ different type दे होंगे normally MCQ विच्च तुसी एक stem होंदी है ते चार औस दियां option होंदी हैं एक, दो, तिन, चार, one, two, three, four ते एक जो right answer है उसनो लपण दी कोशिश कर दे हैं तो तुसी already त्यारी जिस book यह YouTube तो कर रहे हैं वो expert भी तो अनूँ इसे तरह उस दी त्यारी करवांदा होएगा जाके right answer A है पर हर विले right answer के focus करना लो सार्य option ते focus करना better होंदा है ए लबल लेना के बाकी गलत क्यों हैं के सही केडिया हैं दो सब्तों सही केडिया हैं जा उसनों rank विच तबदील कर लेना कुछ इस तरह यह exercise करामागा प्लस mcq जिस विच चार दी जगाते तेन option भी हो सकते हैं ते तुसी उना option दे विच्छों से फे नहीं लबना के एक right answer हैं तुसी यह देखना है के उना दे विच्छों किन्ने right answer है जीरो भी हो सकता है एक दो तेन चार पांच किन्ने भी right answer हो अजे यह question जे तुसी solve कर दे हों तक तो add probability mcq solve करन दी सच कहना हां वज जाएगी different idea exercise होएगी दूसरा cdp ते ज्यादा जोर क्यों दित्ता गया है fundamental theories by gospel की प्याजे कोल बरग एदे विच शामल हन क्योंकि एना theories ने जेड़े ए 15 question तो add दूसरे paper विच पैड़ा गाजी दे आने हन 15 15 15 15 उना ते वी apply होना है मैं strategies दस्वांगा तो नो कि same knowledge नो तुसी ओना नो solve करन ले कि में use करना है that is why मैं ज्यादा जोर fundamental theories नो explain करनते दमांगा ना ना उस दी exercise क्रवांगा previous question भी discuss करांगा इस paper दे विच असी कुछ true false बनाए होन thinking exercise तुसी लबना है which is the correct statement मैं कोशिश करांगा जवाब दमा maximum दे पर कुछ इक दे जवाब नहीं दमांगा जो तो अडेली challenge होनगे पंसत question रखांगा विच्चो जेना दे जवाब ना दमा for example ओ question दे जवाब तुसी मिन्हों comment box विच दे सकदे हो के उना दे जवाब की हैं फर्तर discussion उना पे होएगी के ओ तो आडे गलत जहां सही क्यों हैं फर्स है growth is part of development वादा विकास्दा हिस्सा है यस ए ठीक है असी जान दे हैं पिछले वीडियो देखा है development विच ग्रोथ भी शामल है learning भी शामल है sorry positive learning शामल है ठीक है self multiplication or division is base of growth बिलकुल ठीक है growth is observable height growth है weight growth है observe कर सक दे हैं मतलब कि यसी खानववा देख सक दे हैं को अनरे सब्सक्रापष कर सकδώए है observe कर सक्डे जैड čिज गल्स फर्व कर सकते हैं height material मैंए कर सक दे हैं noap सक दे हम यस शत्रियों Development is, development is qualitative, धिक, इड़ जवाब तुसी देना है, पंजभेगा जवाब तुसी देना है, यह राइट है, जजज आउंगा है, जित्वे मियर्मेंट आगी, जित्वे नाप सकते हां, साइज आगया, उथे ओ तुसी बाइज़ वान्टिटेटिव हो गया, धिक, वादा मातरात्म है सारे मनुखी अंगादा विकास हमेशा नरंतर हुंदा है ग्रोथ ऑफ और हुमन पार्ट्स और और ऑर्गन्स आर डिस्क निरंतर एथे निरंतर है एथे डिस्कंटिवर्स है आलवीज ठीक एवाले रूटीक समझो देखो एसे तरह हुंदा है जरता पेपर पैंदा है कि नैशनल ईंटरणेशनल कृताबां मिंष्णी नर ऑपड़ियां जानी है जा ज़िए थिंग कर रहु अंगिलिश ही पड़ अंगिलेष्टी लिभी ब्लगनेस को निए倍 दिया कर दियादही नना हम च्तिक समझा जावे इश्म तोड़ा शब्दाब्री भी दे रहे है तद तोड़ा MC की question solve करन्दा जिड़ा है तादाद है वो बद जान दी है ठीक तो यह थे एस नो ठीक समझना है इंग्लिश वाले नो यह दसना है कि तुसी यह ठीक है जा नहीं okay biological maturation is positively related with learning yes जिदा असी mature मतलब के मैं biological maturation के बच्चा बैठना शुरू हो गया बैठन तो बाद कुछ time दे बाद ओ खड़ा होना शुरू हो गया खड़े हों तो बाद तुर रहना शुरू हो गया ठीक है मतलब कि ओधी body GDC ओधी natural ability इस काबन होगे कि ओधा पार सहार सकती है उ कि time से गुंदा है जिदा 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 वो biological maturation हों दी है तो इंदर उद्दर दे objects नो चक्टता है मूच पहुंदा है सुटता है जेड़ी भी चीजों दे दारे चांदी है जिदो रेडर लगदा है जिदो तुरल लगदा है ज्यादा चीजां तक पहुंचता है ज्यादा दार लर्निंग लगदी है ठीक पट्छमां सी जेंडर इस डीजव भाजिकली और हेरेदिवी और जेनेटिकली यह तिने शबद निडगदर दोर सविरी सेंड गेशेर गेशेळे जेंडर स्विच है ते जेंडरों जीजवन को दोर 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 कुरी है सीजव पहला कि टुर ही तुसी तुर्दे एद्दा होने चाहिदे बैठा होने चाहिदे आइसानी कुड़ियों, तुसी एद्दा नी बैढ़ना, एद्दा नी उच्चा नी बोलना, गाला नी कड़निया, तो असी दो उना दे विच का अरपे नपेद किते हुए है, सुसाइटी कुछ इक कहन दी है, बच्चे कुडियानों हैटी बर्डे कहन दी है, दुजी सुसाइटी जीन्दयानों मार दन दी है, चलो मारन वाला कंसेप्टेद विच नहीं है शामन, हाँ उनों जो सिखाया जान है, एक संद किते जान दे हैं, ब्लू कलर उस नू नहीं दिता जान दा, पिंक जड़ा है, वो मुंडियानों नहीं दिता जान दा, सो इस ते तरह समझा जान दा, मैज्ट्स विच कुडियान कमजोर हैं, कौन समझ दा है, टीचर सुसाइटी समझ दे हैं, अच्छा, मेकैनि यह जान चल्ड करन बिच कुडियान कमजोर समझ दा, ड्राइविग बिच कुडियान कमजोर समझ दा, यह सानिया तार्स तरह नमा असल विच गलट हैं, ईक गलट तरौना में दितién हैं, ठीजिव में चल्डों ड़ल ऌसमें हैं, यह सुरी के ते च़ुने चल्ड्स नहीं थे खुदृतने सिर्फ कीई ही फर्ख किता सी कि फीमेल ने बच्चेणों जनम देना सी तो मेलने नौ महीनेे फ्री रहना उसने नौ महीने और अज्च्टरा काम करना है ज्याद रखना थ्री जॉब्ज फीमिल ना उच्चा जेंडर है कि इनो त्री जॉब्स एक जॉब एक फैमिली बच्चा संबालना पैदा करना संबालना बार भी अच जॉब कर रही है और कर भी संबालना ठीक है पर जड़ा एक सोसाइटी है कि उसनों असी देख्या है अच भी करदा कम कई बज़ुर्ग औरता जा मर्द जड़े ने ओ यही आधे हम कि पुडिये तुं कीचंदा कम करना यह जड़े रोल्द जलबकरी अधे हम यह जड़र है हर सुम्साइटी के ली छॉवख रहाएगा हर कल्चचर छॉवख रहाएगा फ्वोरें छसे देख़्हाईगा लसे आधे उसे दो पंजाब विच फर्क मिलेगा, पंजाब विच शैयर्थ पेंड विच फर्क मिलेगा, विच फर्क देखो फिर जनेटिकली होया, के बाहर सोशल होया, environment होया, culture होया, so, gender is a socio-cultural construct. Okay, biological maturation increase the probability of development. Yes, जिदन learning वाद हैंगी, development वी वाद हैंगी, biological maturation पिश्ली example जड़ी तिसी next है पंजाबी बारे नीचे तो पड़ सकते ना ना development is growth plus all type of learning इते focus करो कि all type of learning learning connected भी हुँ दी है positive भी हुँ दी है कि सारे तरह दी learning development होएगी कि growth सोचो मैं indicate करता है okay physical emotional social cognitive moral development are interdependent मतलब के physical एते depend है emotional एते depend है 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 एते सारे एक दूज्जे एते depend कर दे हन जान एक development मानलो कोई बिच्चा physically injured होया चोट लगी कि उदे emotions disturbed होये एनना सोच लो ठीक उदे चोट लगना emotional नाल उन्हों अपना बाड़ा लगना प्या होदे social रिष्टे अच्छा कियो math का solve कर सकता हम सम्ट ठीक अच्छा जदो मोई लगेगा कि यह ओ बहुत नीमा हो गया जे उन्हों इन्फिरिटी कंप्लेक्स हो गया तो की ओ इम औरल एक्ट चूज करेगा जम औरल ज्यादा चूज करेगा किते फोई एक भी कटना किसे एरियाज होई और किसे नो भी प्रबावित कर सकती ठीक दे इट मेंस दे आर इंटर डिपेंड़न जीन्जाज कैरियर अधिर आप्रव प्रश्पर प्रवाव एक शर्थ है एंटरक्शन विद मैटीरियल अद्मयर्मेंट इस मन अफ दिशन ओफ डेवल्मेंट जे कुसी प्याजे दी थी त्यूरी ने दी देखिया होई तां प्याजे की केंदा है प्याजे करकंदा है कए अफच्ज श्रावाग करोंगनी केंदा जा। इंटरेक्ट करेंड़एं उमूज पाके देखदा है, यारे की है, सुटके देखदा है, कितना दिया वाज आंदी है, ओ जड़ी information अपने माइड चुपाई जानदा है, ठीक? ओके, interaction with material, मैं object यूज किता है, is one of the condition of development, कि उस तो बिना development हो सकती है, जो object बच्चे नो learning material ही ना दता जावे, एक question है, first है, education include all type of learning, सारे पिछे भी एगल कर रहा है, तुसी देख सकते है, और आइटम से की है, सिख्या विच हर किसम दी सिख्या शामिल है, व्यक्तिगर्थ, अंतर के बग खांदाने हम देहन, individual difference, ठीक? intelligence दा है, difference age, largely determined by heredity or genes, ओके, लेकिन देखो के, जे सारा कुछ ही heredity होवे, तो फिर असी education क्यों देए? education इससे लिए है न, कि जिस level दे बच्चा है, उसनों उत्ते चक्का के जा सके, जिस level दे functioning है, उसनों इंप्रूफ किता जा सके, उसनों इस सोशल, moral, physical, सारी growth देवेल्पमेंट दो अप लेवेल्पमेंट दे लिजाया जा सके, तो कल्ला heredity की में हो सकता है, child development suggest pedagogy, जिनी theory है, PRJ, Vagostki, Brunner, John Davy, Albert Bandura, Skinner, एक कुछ न, कुछ प्रोसेस देहन, जिस नाल बच्चा better सिख सकदा है, जदो वो better सिख सकदा है, for example, PRJ केंदेहन, के, तीजी अवस्था विच जा के, बच्चा logical सोचन लगदा है, पर concrete objects दे नाल, ते फिर, असी, उसत साल दी उमर है, सत सा इंडे मरे वगोस्त की, ते उदे मतावक, इस दा मतलब है, सत साल दी उमर तो पहला, सेवन येर तो पहला, जे बच्चे नो, लॉजिकली सोचन ले, जहां, ओ, लर्निंग मेटीरियल, जहां, सले बस लगाया जानदा है, तो बिल्कुल गल्थ है, प्याजे दी थियोरी ने लॉजिकल एरर कर सकता है, क्योंकि उसनों लगदा है, जिडी चीज, शेप विच वड़ी है, एक किलो रूम, जा एक किलो दा बटाकेडा पारी है, सत साल तो पहला बच्चा कहेगा, कि एक किलो दा रूम पारी है, सो एक कहा आता है, जा आसी थिंकेंग, एक्सराइसाइसा कहेंदा है, नहीं, दोनों तो एक किलो देहां, बेशक साइस वड़ा है, उनसों चलग पिया ना लॉजिकल, सो पैडागवाजी विच ए सत साल तो बाद उननों लॉजिकल थिंकिंग दिया, एक्सराइस करवाईया जाननिया, पार सूटेबल लर्निंग मेटीरियल देके, स कास विचे कार उन्चाइदे पार्शामल होने हैं, जैविक परवक्ता समा सार्नी दी पाधना कर दी है, बाइलाजिकल मिचरेशन टाइम टेबल है, कि एक टाइम थे ए वाली चीज अननेचरल चीज अनफोल्ड होनी है, दूसरी, तीसरी, बैठना, उठना, खड़े होना, जैविक परवक्ता अपने आप परदी है, आटोमेटिक है, येस, लर्निंग आटोमेटिक नहीं, लर्निंग इंटेंशनल है, एक्सपीरियंस बेसद है, कॉइंशिस प्रोसेस है, ठीक है, जो बाइलाजिकल मिचुरेशन है, ये अनकॉइंशिस और आटोमेटिक है, ठीक, बाइलाजिकल मिचुरेशन रखकर, ओन जेनेटिकली डिफाइंड टाइम, लग पर एपर गर्पी development include progressive change in different areas और प्रोग्रेसिई ऑं जी development ये की प्रोग्रेसिंट मेड़ेंreally on यह concurrent है ऑन जे प्रोग्मेंट में कम दो जुत ङंन्हों गांतर थी पैरल्पेंट में प्रोग्रैसिंट है और है फिजिकल भी, मोटर भी, एमोशनल भी, सोशल भी, एस्थेटिक भी एसी पिछे करा हैं प्याजे एक्स्प्लेंड डिवल्पेंट प्रोसीड फॉं इल्लाजिकल तू लाजिकल थिंकी ये तु सिदसना है स्केमा पिछले ग्यान भी बनतर है स्केमा structure of previous knowledge स्केमा नू याद रखना है पीके मूभी याद रखो, previous knowledge क्लस पर action भी शामिल हुदा है, behavior भी शामिल हुदा है स्केमा is existing knowledge which helps to know about the new knowledge yes, interpretation स्केमा next है 31, the base of cognitive development is biological maturation and material environment experience according to PIAJ PIAJ दे अनुसार biological maturation के बच्चा biological mature हुएगा जिनना mature हुएगा interact करेगा, interact के दिनना करेगा इतने इस कर भी सकने हाँ इगल भी किती सी, प्रस कर लने हाँ फिर तो लिपने हाँ अ, mature हुएआ ये mature हुएआ ये वाला mature जादा ये हो जादा, ये जादा mature हुएगा इत मीन्स ज्यादा interaction करेगा material दे ना material material and environment ठीक है, जादा objects दे ना interaction करेगा, ठीक biological maturation दे ना interaction दे आ है, interaction दे बदन ना interaction दो ही, इसनो experience भी कह सकने हाँ तो ये दे नाल ही learning learning देगी, learning देगी के देगी देगी, वापस चले लो, ओके कोलबर्ग ठीक्स्ट्री एक्स्ट्रेइन how a learner think about justice, देखवे इत गलती है a learner लिख लेना है ये ही गल्में दसना है कि पंजाबी विच ट्रांसलेशन दे गलतीयां हो सक्दियां है, जदो गलती हुंदी है तुसी इंग्लिश वाले नो सही बनना है ये एक्सर इंस्ट्रेइन दी है that is why तो अनों अपनी vocabulary increase करनी चाहिए दी है बार-बार में कहना एक नुकता है P, T, C, T, U, G, C, Net कुछ भी क्लियर करना है कोलबर्ग एक्स्ट्रेइन that how a, हाँ, बिल्कुल वैसे morality का मतलब होंदा है but is good or bad ठीक, पर कोलबर्ग दी थियोरी दे विच चोरी करना तुसी justify application जे दे दने हो जास दे होगे ना justice मिलेगा चोरी करना, तो वो right है, लेकिन कोलबर्ग दी थियोरी चोरी करन जा ना करन ते कोई जोर नहीं दन दी वो जोर दन दी है कि पिच्छे reasoning की दित्ती जान दी है कोई भी act करना है moral जा, immoral वो reasoning है immoral ने, सिर्फ moral तो वो reasoning की है justice दे आलिद वालेकुम दी है justice, वोदा दी situation जेडी dilemma सी हो, justice दे आलिद वालेकुम दा सी cognitive development means improvement in functioning improvement in functioning याद रखना है development दा fundamental है in cognitive abilities yes, in moral abilities yes, in physical abilities yes, motor abilities yes, in aesthetic abilities improvement yes development indicate positive change for the improvement in functioning different domains of learner domains भी हो सकता है dimension भी हो सकता है areas भी हो सकता है वो ही cognitive effective cognitive जो उन करना करके आए हाँ विकास दस ख्याबेद वकवक domain ना एक कम काज विच सुदार एक central idea है development दा ठीक, ब्लकुल ठीक है fourth stage प्याज़ेदी cognitive learning learner can be taught with concrete operational stage एक उसी दसना है क्याज़ेदी बहुत देका आग में मेंनो question पुछ नहीं है comment box करो कि चौती वस्तरा जेस्तो abstract जा formal concept learning दी stage क्या जानदा है inductive sorry deductive reasoning उदो तक develop हो जानदी है कि ओदे उस stage विच concrete operation जा concrete experience नाल टीच करना चाहिदा है pedagogy यह तुसी दसना है okay सारे स्ख्यारती प्यादा दे चौत्थे प्राले अमूरत सोच all learner to learn to solve logical problem with ठीक है असी जानने है पीजी stage विच logical development हो यांदी है concrete ना चौत्थी चे logical development ना अदी abstract ना तुसी दसना है कि तुसी यह सही है कि यह question एस तना दा आएगा पक की गला इसलिए बेशते पक का आएगा अच्थी development is discontinuous process according to प्याजे जित्थे वी stage याद रिखना है जित्थे वी stage आजान दी है प्याजे दी क्योरी stage क्योरी है ठीक जित्थे वी stage आजी है इस दा मतलब है discontinuous discontinuous कि जो बच्चे को एथे error C error C वो एथे छड़ दित्तिया उसमे ठीक एथे cross हो गया वो next वो error तो अग्ये बद गया है एथे जो error C वो तो बैटर हो गया अग्ये चला गया सो एथे कोई चीज नो वो छड़ दिन्दा है discontinuous development that is why according to concrete stage means sensory experience एसे फेसली में question बना है थी के concrete ता मतलब नहीं पता concrete mean जिसनों देख सकते हो एनना सोचनो बस जिसनों देख सकते हो छू सकते हो ताच्छा कर सकते हो sensory experience देखना करना senses देना छूना करना एस senses देना मिल गया ना बढ़ गल्द operational mean logical thinking और errorless reasoning इन प्याजस थेोरी दूसरा शबत है operational is a fundamental word term to be you need to understand operational दा मतलब ही है जिसनों दे माइज दे अंदर operation चाहँदा है पर ओ operation जिड़ा right होई correct होई जिसनो problem right solve even process भी right होई छी so operational mean errorless reasoning ठीक है अगे question हम इसनों फोड़ा बदल लईए जिसने तरह कर लीए ओके इसने हम पर उता लाए okay MCQ question ने को जिक बनाए oh MCQ question इसनों मिल्दी है इक sorry sorry जानों मिल्दे हैं जानों एक वद्यार्थी है जो पिंजिकों साब मिल्दे हैं किसले कि कुझ इक बच्चेयां दे पले ले एक रूल जड़ा है उनना दे रस्ते चरुकावट है सर जी उननों change कर दता जावे जे चेंज करांगे तो उनना दर पला होएगा बाकियां दर नुपसान नहीं होएगा शानों किस लेवल ते जी रही है सिर्फ छे स्टेज़ इदे विच पिनो वैसे चलो सत्ने भी लो जीरो स्टेज प्री मॉर्डल स्टेज स्टेज वन सिंपल अथार्टी ओर्येंटेशन देखो इदे विच में ज्यादा नाम दित्ते गरे हैं यह ज्यादा नाम जिदो तो अनू लर्म कर लोगी जिदो कोल बल भी चूरी करवाँगा यह क्लियर करांगा यह नामा नू याद किद्दा करना है यह इन the फॉल अ करना है पनीशनेंट नामदेंस ओर्येंटेशन स्टेज 2 सेज विस दिन नामन क dependence विस सेफ इंटरस्ट इन्स्टिम्स अंचम आगिसेट्पारशों यहाद आजह साहन द्र одश्देशन रलेंदेशन स्पर बिष्टिट सोशल कंट्रेक्ट सेज सिक्स युनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल एक गल याद रखनी है टेट दे एक्जाम लई जा यूजी सिंग एक्जाम लई युनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल्स वाला बंदा जो 72 दा बॉइस दा शिकागो जो जड़े मेल परसन होना ने लेसं अने जड़े विच्चों इने सेंपल दे विच्चों कोई होना नो ये शक्स नहीं मिलिया कि जड़ा जिप्स्ट स्टेज दे जीनदा हो फे इसली उना ने एक आईडियल स्टेज दसी है यह ज़िए आपने वड़े बड़े सोशल रिफॉर्मिस्ट नो रख दे हन जान संत गरण्बरा पीरा पर गंबरा उनो रख दे जना नो दी पूजा कर दे हन जना दे फोटो मूर्तियां तुसी अपने कराच रख दे हन ओना दे एक्शन यूनिवर्सल एथिकल़् मनने जान दे हन जयादा था बंदे इस तरह दे मिल दे हन पर दीवा लायके लबने पर दे हन स्टेज़ा रिच देखू अच्छा जदो एक क्वेश्चन सौल करना हमदा है ति अंडरलाइन करो फिर द्यारत है नियम नूं बदलन विचना नूं अंडरलाइन करो जदो भी कोल परगदा कोई भी कॉश्चनाना है सोशल रूल, कन्वेंशनल रूल, लीगल रूल जब कोई भी ला हमदा उसनों अंडरलाइन करो यह देखो के जो सिचुएशन दित्ती गई है वो कन्वेंशन तो सोशल रूल तो वो बंदा उपर जा रहा है जाओ तो थल्ले दर के जी रहा है ठीक ए चीज देखनी है उतो दो आइडिया मिल जाएगा जो थूरी करवा मंगा वैसे शॉर्ट विच में करवाई हुई है तो उसे उत्तों की अंदाजा लगा सकते हो सो यह बदलना चांदी है नियों नों एता मतलब है नियमा उत्ते जीना चांदे हम सो अदी है डर वेची जीन है कि डर वेच मैं जो भी सही आ जो ममी पाप्पा, टीचर पर देख रहा है उन्नों सही समझना है फियर करके, पनिश्मेंट करके ठीक है दू जी पर है कि अंधर निया ant !! कि मेरा फाइदा है मैं ते देखना मेरा फाइदा समाच दा फाइदा जा रूली मैं देख रहा है मैं मेरा फाइदा देख रही है ठीक है ते तीजी चौथी स्टेज विच सोशल रूल्स हैं ते हुं तो अड़े सा मुने अंसर क्लीर है कि इस लिए रीजनिंग डाल करो मैं अंसर लगपक बस कित अंसर पुछे हैं जेड़े इम्मोरल ते मॉरल एट साथे समाज में छुन दे हैं ते उना विच्छो एक जवाब आया यह काफी लोग मिलेश हैं कि मैं इसलिए हलमेट पहन दा हां क्योंकि मैं अपनी सेफटी कर सका मेरा हैड बच जाए मेरी लाइफ बच जाए जे जाए जेए तुसी देख सकते हो अंडरलाइण करने हाँ अपणी सूरक्या और बीच अंडरलाइण करो जे तो सॉल्फ करना है किस अ ओन सेफ्टी हिस और हर ओन सेफ्टी है मतलब में मेरे थे focus कर रहा, मैं society दे रूर थे नहीं, society दे आप्रूवल थे नहीं focus कर रहा, मैं universe थे focus नहीं कर रहा, मैं आऊना निमा नो change करन बारे नहीं सोच रहा इट मेंस मैं पहली यहां दो जिडिया स्टेजिस है उना ची जी रहा हां तुसी देख लो पहली स्टेज विच पनिश्मेंट ते इदर विच दिखाई दे रहा है जा उसनों कोई बैनिफिट इंस्टूमेंटल एक सेल्फ इंटरस्ट भी है इसनों कहा दता है अंदर या उद इस तरह तक नो एक तांज समझने पहनी हैं तो कोई बर्ग दे कॉश्चन तडे दो तिन जिनने भी आने हां किते ने गया है बिल्कुल ठीक उसर दे हैं नेट्स त्योरी चे दस्तांगा कि इना नो कितना समझना है कोई बर्ग दे पूरी बनेगी तीजा कॉश्चन एंसी क जीरिया है ठीक कुछ या गया है प्री कन्वेंशनल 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 दा मतलब ही ए है कि सोशल रूल चे जीरिया है जीरिया है जीरिया उना नो रूल चेंज करना चान्दा है होस तो अग्गे चला गया जीरिया सोशल रूल देखता है ने अपने ते फोकस कर रह तिन लेवल है, मैं मेरा देखना भी, दूसरा, मैं समाजदा देखना भी, मैं सबदा भेखना, ते जे समाजदा नेमां दी प्रवर्तन जरूरी है, तो मैं प्रवर्तन कराऊंगा, ठीक? MCQ-4, according to Piaget theory, learner cannot think logically at which stage, logically कदो ने सोच सक्दा, ठीक? sensory motor, action, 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 pre-operational, operational दा मतलब ये है सी, के thinking, reasoning, ठीक, concrete operation ने में रिखल सिखा चुक्के हैं, so operation दा मतलब है, पिछे कराने हैं, question हो, तो तो तुझी answer कर सकते हैं, pre-mean ये उस तो पहला, it means गंतियां करे हैं, concrete means, के सोच रहा हैं, पर concrete objects देना, मैं उन्हों कोई चीज दे दो, मैं उन्हों देना problem solve कर लाँगा, उसनों देख के, touch करके, मैं उसनों चीज दो देखे बिना, touch कीते, बिना ही, logically solve कर लाँगा, ठीक? So, एदा संबंध है, अच्छा तुझी दो देनी answer ला सकते हो, एक ते दो, एदा भी ला सकते हो, वैसे, illogical इत्ते तक चल दी है, इसनों symbolic thought भी इत्ते क्या जानदा है? 5th MCQ question है, according to PIAJ theory, symbolic thought, underline कर लेना है, जड़ी important चीज पुछी गई है, symbolic thought, stage, is also known as, हुन ए सिंबॉलिक शबत किसे नालवी नी मैच कर रहा है, हाँ, thought ना मैच कर रहा है, एसे जान दे हाँ, का thought process sensory motor, विच शुरू नहीं होई हुन दी, क्योंकि sensory दा अर्थ है, ज्यान इंदरिया, देखना, टच करना, सुनना, motor दा मतलब है, action, movement, body the movement, इस stage दे, बच्चा, senses दे, motor action नाल ही समझदा है, उसको logic नहीं होदा, ए तिन stages है, जित्थे logic, एथे errorful होदा है, एथे concrete objects नाल समझदा है, एथे concrete तो बिना वी समझ सकदा है, सु एना तिन्ना विच्चो एदा उत्तर होईगा, चलो मैं दस देना हाँ, operation दा मतलब logical है, pre operational, symbol system, दो साल, एथे, ए स्टेज, दो साल तक खतम होंदी है, एथे लिख लेने हाँ, जीरो तो दो साल होंदी है, दो साल दा बच्चा जदो होंदा है, ओ symbol, symbol use करने शुरू कर दना है, symbol की है, किसे चीज दी, असल दी, representation कोई होर चीज जदो कर दी है, ओ symbol होंदी है, for example, असी कहने हाँ, ए असली pen है, लेकिन असी pen लिख दे हाँ, ए एक symbol है, तो एक ते language, language development शुरू हो जदी है, language सारा ही system, symbolic system है, so free operational stage जडी है, symbolic thought जोडी जडी है, इसनों होर समझना है, ते motor action based logic, logic नहीं basic होंदा, लेकिन motor action ना ली हो, बार ले संसार नों बच्चा समझदा है, इत्थे symbols ना समझना शुरू कर दूंदा है, लेकिन logical error करदा है, इत्थे logical error नहीं करदा, मतलब operation mean logic, logic अपलाई करदा है, पर उसनों concrete sensory experience चाहिए दे हन, कि उसनों वो चीज दिखाई दिंदी होवे, वो टच कर सकदा होवे, सोंग सकदा होवे, उसनों सुन सकदा होवे, concrete चीज, ठीक, concrete नो जदो भी समझना है, उसनों नाली अखा सामणे ले आंगे हैं, जिसनों अखा न देख सकदे हो, और हाथ लेओने हैं, सामणे, कि टच कर सकदे हो, ठीक, formal which की है, कि without object, without sensory भी तुसी problem नो solve कर लेंगे हो, ठीक, इस दा बतल वे नहीं है, कि तो अनों concrete नहीं दिता जाएगा, नहीं दिता जाएगा, नहीं दिता जरना चाहिएगा, formal which एक तरांदा बच्चा, researcher, researcher बन सकंडी काबियत रखना शुरू कर दंदा है, पर हर बच्चा researcher नहीं बनदा, researcher मीन, scientific thinking अप्लाई नहीं कर दा, scientific thinking मीन, deductive ते, inductive नो combine करके, किसे hypothesis नो test नहीं कर सकदा, पर प्रप्याजे ने इसनों कैसी, hypothetical deductive thinking, so, ए वालियां, stages हैं, ए रेपीट करा रहे हैं, ता जो, तो अडिनाल ना, के question भी solve कर सको, और त्यारी भी हूं दीजावे, repetition ना जाथ भी रहेगा, मैं जारा तल तो नो ए सुझाइशन दिनना हां, के एक शबद नो फड़ लो, pre नो इते फड़ लो, sensory नो फड़ लो, motor नो फड़ लो, ठीक है, operation दा meaning समझ लो, प्रॉब्लम बिना theory, lightly theory नो जुद्ना समझाया है, थोड़ी होर समझा मांगा, अच्छी तरह वैसे समझा मांगा, लेकिन उस तो बिना भी तुसी इसनो solve कर सक भी हूं, तो पंजाबी बल बिच्चे नाना ने question समझ सकते हैं, वापस से लोगे, एक आर नेक्स्ट कोस्टन थें Question six, Punjabi बी बिच्ची कोस्टन सिक्स्ट, प्याजे थि All온 सार, कारजशील विचार अमस्था, इत्य की है, आप्याजे थि न में अपरेशन। अ थोट स्टेज, आपरेशनल थोट स्टेज, operational thought sensory है देखो असी ओदेना ली समझन दी कोशिश करना लग गया sensory sensory area sensory senses देना motor action देना motor action ठीक है पर एत कह रहा है operational thought operational कीसी ऐसी operation दा पतल की दिखा है है logical वैसे operation दा actual अर्थ है जो brain दे अंदर बच्चे दे thinking चलती है परो thinking right हो वे correct हो वे एसलिए logical thinking दा ना मसी देता है so एथे operational thought है एथे पर एपरी operational है मतलब के असली operation तो पहला मतलब के दल्तियां एथे करदा है हुन ए बच्दा है operational thought की बच्दा है concrete operational ते formal operational ठीक formal operational विच्च abstract abstract क्यों लिख्या है थे क्योंकि concrete दा विरोधी है concrete जिसनों छू सकते हैं देख सकते हैं abstract जिसनों छू नहीं सकते हैं देख नहीं सकते हैं जिड़ा sensory नहीं है इदे विरोध विच्च तुसे समझ सकते हैं तो operational thought stage सभी जा शिदी इननों जिकट देए abstract देए ए बन लई है concrete operational stage पंजाबी विच नावत पर सकते हूँ सत्वा question है seventh question abstract concept हों तो सी abstract नो अराम न फड़ लिया होना एक उत्वर question सिद्धा solve हो गया है abstract concept गल याद रखनी है concept हमेशा ही abstract हों दे concept कदे भी concrete में हों दे क्योंकि जो मान लो fruit का concept है fruit ए बच्चा fruit एक दो तिन देखदा है ओदे बारे अंदर ideas जड़े इस अंदर ideas जहां category जहां जो ए दे बारे knowledge है वो इक अठी कर लेए है ओ knowledge ओ category ओ आइडिया जड़े हन concept होंते हैं for example fruit का concept ठीक so abstract था एक था बिल्कुल ही sensory के motor है concrete है एक थे था logical है ही नहीं एक थे है थे concrete है so concrete थे उल्पच था की है former जड़ा abstract था ठीक so answer थाड़े सामने first है इस तमावगत ने हान answer mcq 8th अच्छा यह हो गया mcq 8th private page theory दो उन्चार बस तो style object permanence object permanence तुसी की करना है सब तो पहला जड़ो question पढ़ दे हाँ तुसी वह चीज नू circle जा underline क्योंकि तो आफ-line पेपर हम तुसी को कर लेना है object permanence ठीक concepts तो नुक्लियर होना चलिए सब तो वदबार question एक थे पुछिया जानदा है object permanence के stage विच है ठीक है object permanence है जो बच्चा दे सामने object है कोई for example एक pen है pen मैं छुपा लिया जे छुपान तो बाद वो सर्च नहीं करता प्याजेने की कीता सी के देख्या के ओ लब नहीं रहा इसमों find नहीं कर रहा इदा मतलब यह लिया के pen दी image कुछ महिन नहीं बाद जो दो ओ पैननों फिल दखानदा है ते ओ पैननों लब दा है pen जो दो लब दा है दा मतलब है कि object दी image permanent अंदर बढने शुरू हो गई है object-e-c-e object image permanent बढने शुरू हो गई है मतलब जे बढने शुरूर हो गई है ताहीं उन्हों याद है कि पैंड बेशक में अख्छा में सामने नहीं हैं पैंड किते एग्जिस्ट करदा है एक अब्जेक्ट परमानें सदा सो एता सिद्धा इसना जवाब सेंसरी मोटर है पर याद रिखना है कि इस दियां छे सब स्टेजिस हां ठीक जो तो थियोरी करांगे ओदों इस दियां सब स्टेजिस आयां करांगे तो मेरे एक ख्याल उनसार चलो नेक्स्ट अगले कॉस्टन ने हैं अगले वीडियो प्याजे भी थियोरी ते हुएगा उस दे बेसिक फंडमेंटल कंसेप्ट डिसकस किते जांगे नाल है उना जांगे कॉस्टन पर आए हैं जड़े होर स्टेट्स पे सेम कॉस्टन आंदे हैं टीटी दे तो किसे तरह दा कमेंट होगे तुसी कर सकते हो थैंक यू